अब हम बात करते हैं कि Data Types क्या होते हैं, पाइथन में कैसे यूज होते हैं। बेसिकली Data Types वो क्वांटिटी होती है जैसे कि डिफाइन करती है नेचर ऑफ the variable और कांस्टेंट। फॉर एग्जांपल ये न्यूमेरिक कांस्टेंट है या ये न्यूमेरिक वेरिएबल है, ये हमारे पास ये स्ट्रिंग है, या हमारे पास ये डबल टाइप का वेरिएबल है, या किसी तरह इस तरह से हमारे पास कुछ कैटेगरीज हैं। हर लैंग्वेज में होती है, इसी तरह से हमारे पास पाइथन में भी है। There are, uh, basically 14 data types, लेकिन उसको हम कैटेगराइज करते हैं नियर अबाउट 6 कैटेगरीज में। तो इन्हीं 6 के हम जरा स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले जो डाटा टाइप आता है हमारे पास वो आते हैं हमारे पास नंबर्स। अब नंबर्स तो सबको पता है कि 1 2 3 4 से लेके होते हैं, और नंबर्स की भी आगे क्लासिफिकेशंस आती हैं जिसको कि हम आने वाले स्लाइड्स में पढ़ेंगे आगे। इसके बाद आते हैं हमारे पास सीक्वेंस। सीक्वेंस बेसिकली टेक्स्ट हो गया या फिर लिस्ट ऑफ, uh, स्ट्रिंग्स हो गई है, इस तरह से हम उसको यूज करते हैं। फिर आता है हमारे पास बुलियन, जिसमें हम, uh, uh, जो है वो यस नो का डिसीजंस वगैरह या if not का जो भी काम जो है वो हम इसमें करते हैं। इसके बाद आते हैं हमारे पास सेट। ये जो है वो ये सीक्वेंस से मिलते जुलते होते हैं थोड़ी तरह से, और इसके अंदर हम जो है वो सीक्वेंस या अलग-अलग तरह के जो हम सेट्स हैं जैसे 1 2 3 4 या इसको एक ग्रुप बना के रख देते हैं, उसको जो है वो एक जगह सेव किया जाता है और ये कोट्स में नहीं होते हैं। इसके बाद आते हैं हमारे पास मैपिंग। अगर हमको कुछ चीज मैप करनी है, आपस में कुछ एक मैच करना है कुछ चीज को, तो उसके लिए हम इसका यूज करते हैं। बहुत कम यूज होते हैं ये मैपिंग। और इसके बाद एंड में आता है हमारे पास नन टाइप, मतलब कि कोई टाइप नहीं है, इसके अंदर कुछ भी जो है हम कर सकते हैं। तो बेसिकली हमारे पास ये 6 जो है वो मोटे मोटी तरह की जो है वो Data Types हो गए। अब जरा इसकी क्लासिफिकेशंस देख लेते हैं, सब कैटेगरीज कह सकते हैं इसको। आ, जैसे मैंने बताया टोटल 14 Data Types हैं हमारे पास। तो इसको अगर हम कैटेगराइज करें तो कैसे करेंगे? सबसे पहले तो हमारे पास आता है नंबर। नंबर के अंदर हमारे पास तीन आते हैं, integer, floating point and complex, then boolean, then none. फिर सीक्वेंस आता है। सीक्वेंस में हमारे पास स्ट्रिंग्स है, टपल है, लिस्ट है, बाइट है, बाइट एरे है, रेंज है। फिर हमारे पास सेट्स आता है और फिर एंड में हमारे पास मैपिंग आता है। तो ये जो है वो क्लासिफिकेशन थोड़े जो है वो जैसे जैसे यूज करेंगे वैसे वैसे हमको जो है क्लियर होती जाएगी। इसमें से बहुत सी ऐसी जो Data Types हैं जिनका हमको ज़रूरत नहीं पड़ता है, बहुत ही कम रेयर यूज पड़ता है। जैसे हमारे पास बाइट एरे हो गया या हमारे पास डिक्शनरी हाल यूज होता है, लेकिन बहुत कम जो है वो आगे जाके यूज होगा। तो ये तो है हमारे पास, जो है Data Types.